नमो भारत का एक साल पूरा होने के उपलक्ष में आज उर्जा एवं शहरी विकास मंत्री मनोहरलाल ने गाजियाबाद इस्तितर साहिबाबाद रेल्वे स्टेशन पर ज़ा कर निरिक्षन किया स्टाफ से और यात्रियों से बाच्चित भी की कैबिनेट मंत्री ने नमो भारत में सफर किया और यात्रियों से वारता की इसको लेकर यात्री काफे उत्साहे दिखाई दी उन्होंने रेल्वे भारत की खुबियों को मनोहरलाल जी के साथ साज़ा किया कि देखिए सबसे पहले में तरोई जो आरटीस का प्रोजेक्ट है इसमें पैसेंजर्स को बहुत बड़ी सुविधा उनका टाइम बचता है लंबी दूरी को भी बहुत कम समय पुरियोग कर सकते हैं और हैसल फ्री जिस प्रकार की इसकी जर्नी है इस अफसर पर मैं आरटीस के पूरे भाग को पूरे सिस्टम को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूं कि एक साल की यात्रा इनकी पूरी होई है और अगले सालों में जो भी काम है इनकी तेजी से आगे बढ़ें क्योंकि ये एक रूट है सारे काले खान से मेर्ट तक दूसरा र बावल तो ये सारे भी पाइप्लाइन में बहुत जल्दी सब शुरू हो जाएंगे और मैं समझता हूं कि एन्सियार के लोगों को एक बहुत बड़ी सुईदाइस से होगी अभी उस पर काम शुरू है क्योंकि उसमें टनल्स बनी है कई और काम होने तो मुझे लगता अग आरे इसके लोगों को बहुत बहुत शुरू काम शुरू होने पर शेरी एम विकास मंत्री मनोलाल खटर जी गाजबाद के सहवाबाद स्टेशन पर पहुंचे और उन्होंने स्टेशन का निरक्शन किया गाड़ी में बैट के सफर किया जो गाड़ी में बैठे थे नमभार आने में भी सुब्दा होती है महीं मनोल खटर लाल का कहना था उर्जा मंत्री का कि उन्होंने आज निरक्शन किया है इससे जो एंसेर के लोग है उनको काफी सुब्दा मिलती है आने जाने का समय बचता है और कराई में भी उपलब्दी है वह एर इंडियन का मजा ले सकते है और आने वाले समय में यह है जो रेलवे भिवाग है इनको भी तारिफ की और आने वाले समय में इससे भी अच्छा जंता को सुगात देंगे गाजयबाद से कैमरा सम्द रोहित के संग मैं परवी नरुडा एन बीनूर गाजयबाद